नमस्कार दोस्तों, Rohit Study इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए विज्ञान का चौथा पार्ट ला रहा हूं। दोस्तों, इससे पहले मैं तीन पार्ट बना करके अपलोड कर दिया हूं। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो उसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो वीडियो आप यहीं से देख सकते हैं। दोस्तों, इन सब प्रश्नों को आप सीरियसली लीजिएगा, क्योंकि पेपरों में आए हुए प्रश्नों को ही मैं बना रहा हूँ। तो हम बढ़ते हैं अपने प्रश्न की तरफ। प्रश्न छिहत्तर, किस जंतु की आकृति पैर की चप्पल के समान होती है? आंसर पैरामीशियम। दोस्तों, आप इसको ऐसे ध्यान रखेंगे, यहाँ पे पैर का चप्पल और पैरामीशियम दोनों प प से शुरू है, इस तरह से आपको याद हो जाएगा। प्रश्न सतहत्तर, केचुए की कितनी आंखें होती हैं? आंसर एक भी नहीं। प्रश्न अठहत्तर, गाजर किस विटामिन का समृद्ध स्रोत है? Answer vitamin A. दोस्तों, अगर आपसे कोई पूछता है गाजर का पीला रंग किस कारण होता है, तो कैरोटीन के कारण होता है, ऐसे आप ध्यान रखेंगे। प्रश्न उन्यासी, निम्न में से किस पदार्थ में प्रोटीन नहीं पाया जाता है? आंसर चावल में। प्रश्न अस्सी, मानव का मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? आंसर तेरह सौ पचास ग्राम का। दोस्तों, आप इसे याद रखेंगे, मानव के मस्तिष्क का वजन तेरह सौ पचास ग्राम होता है। प्रश्न इक्यासी, रक्त में पाई जाने वाली धातु है? आंसर लोहा। दोस्तों, जिसे आयरन भी कहते हैं। प्रश्न बयासी, किण्वन का उदाहरण है? आंसर दूध का खट्टा होना, खाने की ब्रेड का बनना, गीले आटे का खट्टा होना। दोस्तों, ये सब किण्वन का उदाहरण है, आप इसे ध्यान रखेंगे। प्रश्न तिरासी, निम्न में से कौन सा आहार मानव शरीर में नए ऊतकों की वृद्धि के लिए पोषक तत्व प्रदान करता है? आंसर पनीर। प्रश्न चौरासी, निम्न में से कौन एक उड़ने वाली छिपकली है? आंसर ड्रेको। दोस्तों, आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, जो छिपकली उड़ती है वह ड्रेस पहनती है, ड्रेस से ड्रेको आप याद रख लेंगे। प्रश्न पचासी, घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? Answer king cobra. प्रश्न छियासी, दूध में युक्त प्रोटीन होता है? Answer casein. दोस्तों, अगर आपसे कोई पूछता है कि दूध सफ़ेद क्यों होता है तो कैसीन के कारण होता है। और अगर आपसे ये भी कोई पूछता है कि दूध पीला रंग किस कारण होता है तो भी कैरोटीन के कारण होता है। लेकिन यहाँ पे लिखा है दूध में युक्त प्रोटीन होता है तो कैसीन, इसे आप ध्यान में रखेंगे। प्रश्न सतासी, मधुमेह रोग होता है? आंसर इंसुलिन की कमी से। दोस्तों, शुगर जो होता है उसे मधुमेह रोग कहते हैं। दोस्तों, ये शरीर के अंदर का बीमारी है, इसलिए आपको इनका आभास हो रहा है, इनसे इंसुलिन आप याद रख लेंगे। प्रश्न अट्ठासी, मूत्र में गंध होता है? आंसर अमोनिया के कारण। दोस्तों, आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, जब आपके मूत्र में गंध आता है तो आपको कुछ ओमन सा महसूस होता है, ओमन से अमोनिया आप याद रख लेंगे।
प्रश्न नवासी, भारत में पाई जाने वाली सबसे बड़ी मछली कौन सी है? Answer whale shark. प्रश्न नब्बे, ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करती है। Answer carbon dioxide gas. दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड गैस आप जानते हैं, जो पौधे गैस ग्रहण करते हैं उसे कार्बन डाइऑक्साइड गैस कहते हैं और ग्रीन हाउस गैस वही उत्पन्न करता है। आप इसे ध्यान रखेंगे। प्रश्न इक्यानवे, मसूड़ों में सूजन आता है। आंसर विटामिन सी की कमी के कारण। और दोस्तों विटामिन सी का समृद्ध स्रोत आंवला है। प्रश्न इक्यानवे, पेनिसिलिन एक उत्तम प्रतिजैविक है जो प्राप्त होता है। आंसर कवक से। दोस्तों आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, यहाँ पे जो पेंसिलिन लिखा हुआ है हम इसे पेंसिल कह देते हैं। तो पेंसिल जो है बच्चे लोग कंपास में रखते हैं, कंपास से कवक आप याद रख लेंगे। प्रश्न तिरानवे, दालें किसका एक अच्छा स्रोत होती है? आंसर प्रोटीन का। दोस्तों दाल जो होता है वो प्रोटीन का एकदम अच्छा स्रोत होता है, आप इसे ध्यान रखेंगे। प्रश्न चौरानवे, देसी घी में से सुगंध क्यों आती है? आंसर डाई एसिटिल के कारण। दोस्तों आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, घी में सुगंध जब आता है तो उसमें जाहिर सी बात है कुछ डालते होंगे, डालने से डाई एसिटिल आप याद रख लेंगे। दोस्तों आपको इसके पहले मैं पढ़ाया हूँ, वेल्डिंग में प्रयुक्त किया जाता है, तो उसका उत्तर था एसिटिलीन और ऑक्सीजन का। तो दोस्तों वहाँ एसिटिलीन था, लेकिन यहाँ डाई एसिटिल है, आप इसे ध्यान में रखेंगे। प्रश्न पंचानवे, इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण अधिक होता है? आंसर लाल रंग का। इसे आप ध्यान रखेंगे, इंद्रधनुष में लाल रंग का विक्षेपण अधिक होता है, विक्षेपण माने फैलाव होता है। प्रश्न छियानवे, टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? आंसर जे एल बेयर्ड ने। दोस्तों आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, टेलीविज़न को टीवी कहते हैं, तो टीवी जो होता है टी के आगे ऐसे लगा देंगे तो इससे आप जे का आवाज़ कर लेंगे, जे से जे एल आपको याद हो जाएगा, और जो बी लिखा है इससे बियर्ड, इस तरह से जे एल बियर्ड आप याद रख लेंगे। प्रश्न सत्तानवे, हीरा चमकदार क्यों दिखाई देता है? आंसर सामूहिक आंतरिक परावर्तन के कारण। प्रश्न अट्ठानवे, गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? Answer methane. दोस्तों आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, जब गोबर गैस बनता है तो सब कुछ मिल के बनता है, मिलने से मीथेन गैस आप याद रख लेंगे। प्रश्न निन्यानवे, दूध की शुद्धता का माप किस यंत्र से किया जाता है? आंसर लैक्टोमीटर से। दोस्तों आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, दूध जब नापते हैं तो लीटर से नापते हैं, लीटर से लैक्टोमीटर आप याद रख लेंगे। प्रश्न सौ, एंटीबॉडीज के निर्माण में सहायक होती है।
Answer protein. तो दोस्तों ये चौथा पार्ट पूरा हो गया है। इसके बाद मैं पांचवा पार्ट का वीडियो बना करके यूट्यूब पे अपलोड करूंगा। दोस्तों मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और भी अच्छा लगा होगा तो कमेंट कीजिएगा। और दोस्तों मेरा सहयोग करना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरे साथ अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। चलता हूं दोस्तों, जय हिंद।